नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 35 इयर्स है और वर्तमान समय इनके लिए काफ़ी संकट वाला है, बहुत ज़्यादा। पर आगे समय बहुत अच्छा है और ये अच्छा ग्रो करेंगे और बहुत अच्छे पैसे कमाएंगे ये अपने जीवन में। इस पाम को देखें तो यहाँ पर एक अच्छी सी लाइन बन रही है और ये सीधी बन रही है। दो तरह की साइन बनती है, एक तो सीधी और एक धनुषाकार। उसमें भी अगर सीधी बनती है तो बहुत ज़्यादा बेनिफिटेड होती है। व्यक्ति बहुत ज़्यादा समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसको अच्छी तरह से ग्रैब करता है और जीवन की गाड़ी को आगे बढ़ाता है। ये पाम रेक्टेंगल शेप है और साथ में थोड़ा सा स्क्वेरिश भी है और ज़्यादातर स्क्वेरिश ही मान सकते हैं इसको। तो ऐसे लोग काफ़ी मेहनती होते हैं और मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाते हैं। अंगूठा थोड़ा सा छोटा है तो ये व्यक्तित्व मध्यम से कम रहेगा, इतना स्ट्रांग व्यक्तित्व नहीं रहेगा, पर फर्स्ट पहले नुकीला है, ये प्लस पॉइंट है। व्यक्ति अपने कार्य के प्रति जिद्द रखता है और पूरा करता है। सेकंड फैलेंज थोड़ा सा छोटा है एवरेज से, तो लॉजिक के साथ, तथ्यों के साथ बात बताने में कहीं ना कहीं कमजोरी फील करते होंगे। इनके थर्ड फैलेंज उंगलियों के सारे चपटे हैं, तो ये बिजनेस एक्यूमेन यानी बिजनेस का सेंस बहुत काफ़ी अच्छा व्यक्ति में रहता है जब ये सपाट होते हैं। फर्स्ट उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना होती है। सूर्य की उंगली बहुत बड़ी है, जब इतनी बड़ी उंगली होती है तो व्यक्ति बहुत हिम्मती होता है। जेब में पचास हज़ार हो और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो ये लोग ले सकते हैं, इतने रिस्क टेकर होते हैं। छोटी उंगली भी फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है तो ये प्लस पॉइंट है। व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। यहाँ पर देखें तो बुध पर्वत पर बहुत सारी खड़ी लाइनें दिख रही है। ये लाइन वाला व्यक्ति सुंदर होता है, वाणी अच्छी होती है, बिजनेस के सारे गुण उस व्यक्ति में होते हैं। प्लस बेसिक ज्ञान, अगर कॉमर्स का भी स्टूडेंट है या आर्ट्स का भी स्टूडेंट है तो टेक्नोलॉजी और साइंस का बेसिक ज्ञान व्यक्ति को जरूर होता है। सूर्य पर्वत पर देखें तो सूर्य रेखा यहाँ से चल रही है और यहाँ आकर रुकी, एक और और एक और, इस तरह से इनकी सूर्य रेखा चल रही है और एक रेखा यहाँ से इस तरह से निकल रही है। ये ज़्यादातर इंपोर्ट एक्सपोर्ट वालों के हाथ में इस तरह की रेखा पाई जाती है।
और यहाँ पर एक ट्रायंगल भी बन रहा है। जब इस जगह पर छोटा भी ट्रायंगल हो तो भी व्यक्ति का आम लोगों से ज़्यादा संपन्न होता है और मन की सारी इच्छाएं व्यक्ति की पूरी होती है लगभग। यहाँ पर एक अच्छी सी साइन बन रही है, ये बन रही है मल्टीपल प्रॉपर्टी की। ऐसे लोग एक से अधिक प्रॉपर्टी अपने जीवन में बनाते हैं। विद्या रेखा बहुत छोटी है, बहुत ही छोटी, फिर भी है, यानी बेसिक ज्ञान व्यक्ति में अच्छा खासा होता है और बेसिक ज्ञान के कारण व्यक्ति ज़्यादा आगे भी बढ़ता है और लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं। यहाँ पर देखें तो फेट लाइन सूर्य पर्वत की ओर झुक रही है कहीं ना कहीं, तो ये विदेश से धन प्राप्ति की रेखा है। जीवन में कभी ना कभी विदेश से धन प्राप्ति का योग बनेगा या किसी और के प्रोडक्ट को बेचने वाला, ये ये भी लाइन है इनकी। जैसे मारुति का सर्विस स्टेशन, नाम मारुति का, काम मारुति का, और उस पर सर्विस देकर आप पैसा कमा रहे हो, तो किसी और के बच्चे को आप बड़ा कर रहे हो, यानी आया जैसा काम। इस तरह का काम भी ये अपने जीवन में कभी ना कभी कर सकते हैं। और या फिर ये रेखा व्यक्ति को विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा करती है। दो में से कोई एक फल व्यक्ति को मिलता है और कंटिन्यू रेखा है तो बुढ़ापे तक अच्छी खासी इनकम करते रहेंगे। और काफ़ी स्ट्रांग रेखा है तो बुढ़ापे में यानी छप्पन के आसपास के बाद व्यक्ति सामाजिक और धार्मिक क्षेत्र में भी पैसा अपनी ओर से खर्च करता है, दिल से। यहाँ पर देखें तो मनी रिसीविंग एंटेना भी बने हुए, ये व्यक्ति को ज़्यादा धन प्राप्त प्राप्ति में सहयोग देते। गुरु पर्वत पर देखें तो एक अच्छा सा क्रॉस बन रहा है। अगर इनको बचपन में जोर से एक बार लगा होगा, जोर से, जो अभी तक इनको याद होगा, खून निकला होगा, स्टिचेस आए होंगे, तो याद होगा। और सर दर्द का प्रॉब्लम अगर व्यक्ति को रहता है तो ऐसे लोगों को पत्नी बहुत अच्छी मिलती है, अंडरस्टैंडिंग वाली मिलती है। अगर इस तरह का रोल रहा जीवन में, सर दर्द होता होगा या अभी भी कभी ना कभी सर पे खून निकले ऐसा नहीं, कोई ना कोई लगते रहता है। आप सोफे पे बैठने जा रहे हो, पीछे दीवार में लग गया, या बेड पर बैठने जा रहे हो, पीछे लग गया दीवार पर, इस तरह की सिचुएशन। कार में बैठने जा रहे हो और कार का अपर साइड लग गई, इस तरह की जब सिचुएशन होती है तो ये क्रॉस इस तरह का खेल करता है। पर व्यक्ति को पत्नी की ओर से काफ़ी अच्छा सहयोग मिलता है जब इस तरह की साइन होती है तो।
अगर ये नहीं है तो ये सीधी एक हॉरिजॉन्टल लाइन पकड़ो, वर्टिकल लाइन और एक हॉरिजॉन्टल। ये व्यक्ति को पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी में इंटरेस्ट दिलाती है और व्यक्ति धार्मिक भी बनता है, उस तरफ इशारा जाता है। और ये लाइन कंटिन्यू प्रोग्रेस की लाइन है। अब अंदरूनी मंगल की ओर चले। अंदरूनी मंगल मध्यम से अच्छा है तो व्यक्ति में शारीरिक एनर्जी मध्यम से अच्छी रहेगी इनके। और यहाँ पर बहुत सारी लाइन है, जब इतनी लाइनें होती है तो व्यक्ति चिंतित स्वभाव का होता है। अभी वर्तमान जो समय है वो हंड्रेड परसेंट इनके लिए चिंता का सब्जेक्ट है, पर आगे जाकर ये काफ़ी अच्छी उन्नति करेंगे। पर फिलहाल वर्तमान समय इनके लिए टफ हो सकता है। ये वर्तमान समय खराब है, इसके लिए ये लाइन आई हो, और ये बाद में भी अगर रहती हो तो भोलेनाथ के मंदिर पर जल चढ़ाइए और मेडिटेशन करिए, ये तीन महीने में आपको रिजल्ट मिल जाएगा। ये रेखाएं हल्की हो जाएगी या निकल जाएगी। भारी मंगल पर देखें तो एक रेखा ये इस तरह से चल रही है। अगर ये रेखा यहाँ से निकलकर ये घूमकर यहाँ पर काट रही होगी तो ये लगभग 24 साल के आसपास तीन लोगों में से किसी न किसी एक के कारण इनको आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ा होगा, या तो पिता के द्वारा या जीजा के द्वारा या भाई के द्वारा। ये तीन में से कोई ना कोई एक व्यक्ति के कारण उस पीरियड में 24 के आसपास के पीरियड में कोई ना कोई आर्थिक नुकसान हुआ होगा। अगर ये लाइन घूमती नहीं होगी, ये खाली यहाँ होगी और ये अलग होगी, तो भी ये कहीं ना कहीं पारिवारिक नुकसान शो करती है। और ये लाइन अगर सीधी है तो ऐसे लोगों को जो बड़े-बड़े सरकारी ऑफिसर होते हैं रेवेन्यू डिपार्टमेंट के, उनके द्वारा इनको परेशानी का सामना करना पड़ता है। बाकी बाहरी मंगल अच्छा है, जब किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा। साहसी होते, संकट के समय अपने लेवल पर संकट का सामना करते, ये सारे प्लस पॉइंट होते हैं। इनका चंद्र पर्वत भी काफ़ी अच्छा है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। हाँ, यहाँ पर एक थोड़ा सा छोटा सा क्रॉस बन रहा है जो नेगेटिव फीलिंग देता है। अब वर्तमान समय इनके लिए टफ है, हो सकता है उसके कारण भी ये फीलिंग आती हो। अगर ये बाद में भी रहता है तो मैं इसका उपाय दे दूंगा। और चंद्र पर्वत अच्छा है तो कभी ना कभी आपका विदेश से संबंध आएगा जरूर। इनकी सोच रिफाइंड होती है, अच्छे परचेसर होते, वैल्यू फॉर मनी परचेस करते हैं, पानी अच्छा लगता है, दूध से कोई ना कोई वस्तु बनी हुई अच्छी लगती है, ये सारे गुणधर्म होते हैं। और नई नई चीज़ें करने का शौक होता है जिनका चंद्र पर्वत अच्छा होता है। और एक देखिए कितनी बड़ी अच्छी बुध रेखा इस जगह पर चल रही है।
काफ़ी अच्छी। जब इतनी बड़ी बुध रेखा किसी के हाथ में हो तो ये हंड्रेड परसेंट सफलता की गारंटी है। हंड्रेड परसेंट व्यक्ति बहुत ज़्यादा बड़े स्कोर करता है, यानी बहुत बड़े लेवल पर पहुंचता है या बड़े वस्तु का कर्ता धर्ता बनता है। ये जितनी भी ऊपर जाने वाली रेखा है ये सारी धन देती है, सारी। अब ये भी ऊपर जाने वाली रेखा है और नॉन स्टॉप जा रही है, कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये सीधी यहाँ तक चल रही है। तो ये इनके पाम का सबसे बड़ा यूएसपी। ये लोग बड़ा साम्राज्य क्रिएट करते और बहुत बड़े लेवल पर पहुंचते ये लोग। हाथ के नीचे काम करने वाले संख्या बहुत ज़्यादा होती है। तो ये इनके पाम की सबसे बड़ी यूएसपी अगर है तो ये है। सनलाइन भी है पर वो लहर लहर होकर जा रही है तो वो इतनी दमदार नहीं है, पर ये रेखा तो बहुत दमदार है, बहुत दमदार। और इसके कारण देखिए कितना बड़ा मनी ट्रायंगल क्रिएट हो रहा है। अब जब किसी के हाथ में इतना बड़ा मनी ट्रायंगल हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा पैसे कमाता है और बहुत ज़्यादा समृद्धि पाता है। इनकम के सोर्स बड़े पैमाने पर व्यक्ति के क्रिएट होते हैं और इसके द्वारा एक बहुत बड़ा ग्रेटर ट्रायंगल भी बन रहा है। तो ऐसे लोग बुढ़ापे तक तो अच्छी खासी संपत्ति जमा कर लेते, अच्छी खासी। ये जो कॉम्बिनेशन है वो इतना सॉलिड कॉम्बिनेशन है कि व्यक्ति जब बुढ़ा होगा तब ये बातें याद आएगी कि किसी ने ये चीज़ कही थी। थोड़े साल के बाद तो इनको समय भी नहीं मिलेगा बात करने का। ये इतनी रेखा में प्रभाव है और ये जो साइन बनती है इतना ही दमदार साइन है ये। दूसरी साइन है यहाँ पर, ये देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये जो रेखाएं होती है शुक्र पर्वत पर, ये भी व्यक्ति को बहुत पैसा देती है और लग्जरियस लाइफ देती है। जो आप लोग फाइव स्टार होटलों में रहने वाले लोग देखते हो या इस तरह के लोग जो देखते हो, वो उनके हाथों में इस तरह की रेखाएं होती है। फुल लग्जरियस लाइफ देती है, फुल। महंगी महंगी गाड़ियों में पचास पचास एक एक करोड़ ला दो दो करोड़ की जो गाड़ियों में घूमते हैं उनके हाथों में भी आपको इस तरह की रेखा दिखेगी। ये इतना ट्रिमेंडस काम करती है जब इतनी रेखाएं होती है। जितनी ज़्यादा रेखाएं और जितनी मोटी रेखाएं उतना जीवन में फल ज़्यादा। ऐसे लोग पैसा भी खूब कमाते और लाइफ भी इनकी फुल लग्जरियस रहती है, फुल।
और इनको साथ में गुरु का भी साथ मिला हुआ है, तो दोनों मिलकर धन के मामले में अच्छा खासा सहयोग करेंगे इनको, अच्छा खासा। अब इनकी हृदय रेखा ये भी कितनी सुंदर, पूरी यहाँ से निकलकर यहाँ चल रही है, फ्लड लाइन भी बनी है, तो व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है। और जब इस तरह की हृदय रेखा रहती है तो ये जवानी के दिनों में प्यार का प्रदर्शन करना पसंद करते हैं। आप लोग फेसबुक पर देखते होंगे जो कपल्स के फोटो डालते हैं, कपल के साथ फोटोग्राफ्स होते हैं, फेसबुक पर आप देखते होंगे, उनमें कहीं ना कहीं दो में से किसी एक के हाथ में आपको इस तरह की हृदय रेखा दिखेगी। इनको प्यार का प्रदर्शन करना अच्छा लगता है, एक चीज। दूसरी, इनके स्वभाव बहुत अच्छे होते हैं, दुश्मनी क्या होती है इनको पता ही नहीं होता, और भावुक भी होते, भावनाओं में भी निर्णय लेते, पर बहुत अच्छे इंसान होते, भरोसे लायक इंसान होते। तो ये बेस्ट हार्ट लाइन है। आसपास के लोगों, साथ में काम करने वालों, सबसे मित्रता होती है, सबसे, कोई इनका दुश्मन होता ही नहीं। और इनको जीरो दुश्मनी के नाम पर ये जीरो होते, किसी के साथ दुश्मनी होती नहीं इनकी, इतने अच्छे स्वभाव के होते। यहाँ पर माइंड लाइन को देखे तो यहाँ से सीधी चली और ये चली। जब थोड़ी सी भी झुकती है, अगर कोई माइंड लाइन अगर झुकती होगी, 99% ये नहीं झुक रही है, ये सीधी चल रही है, गुरु से टच हो रही है, तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। और सीधी रेखा है तो अच्छा ग्रोथ देगी, बुद्धि चातुर्य व्यक्ति में अच्छा खासा होता है। तो माइंड लाइन पर कोई भी ऐसा पॉइंट नहीं है। हाँ, शुरुआती जीवन में थोड़ा सा दबाव है इस पीरियड में, ये पीरियड होगा लगभग उम्र के, या आगे बढ़ने का दबाव रहता है इनके जीवन में। ये लगभग उम्र के 30 साल से लेके लगभग 36 साल तक ये दबाव दिख रहा है, और उसके बाद ये माइंड लाइन अच्छी खासी आगे चल रही है। ये पीरियड इनके लिए दबाव वाला दिख रहा है और वो फेट लाइन पर भी दिख रहा है, पर आगे इनका समय काफ़ी उत्तम है। अब इनकी जीवन रेखा और धन रेखा के लिए हम इनका क्लोजअप यूज़ करते। ये इनकी जो जीवन रेखा है वो पूरी शुक्र पर्वत को घेर रही है, तो पारिवारिक सोच वाले इंसान रहते, कहीं बाहर भी गए तो 5 बार 10 बार फ़ोन करेंगे, इतने अच्छे लोग होते ही है। और इसके कारण शुक्र का भी प्रभाव बढ़ जाता है। और फेट लाइन भी इनकी केतु पर्वत से शुरू हो रही है, तो बेसिक रिक्वायरमेंट बचपन से ही पूरी होती है।
छोटी छोटी रिक्वायरमेंट बहुत आसानी से इनकी पूरी होती है। वेल टू do family में इनका जन्म होता है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि बहुत ज़्यादा संपन्न परिवार में होता है, पर कोई छोटी मोटी रिक्वायरमेंट है, यहाँ पैसे की कमी का महसूस नहीं होता कि ये पैसे की कमी कोई डिस्टर्ब हुई। मैं ये कहना नहीं है कि बहुत ज़्यादा पैसे होते, पर जो रिक्वायरमेंट होती है वो सारी पूरी हो जाती है, चाहे वो एजुकेशन की हो, चाहे आगे बढ़ने की हो, सारी चीज़ें पूरी होती है। अब इनके क्लोज़अप का सहारा लेते हैं हम। ये इनका क्लोज़अप। अब पहले नेगेटिव पॉइंट पर चलते हैं। एक तैंतीस के आसपास राहु रेखा ने काटा, एक चौंतीस और पैंतीस के आसपास ये बड़ी राहु रेखा है, ये इनको डिस्टर्ब करेगी क्योंकि दो पार्ट में कट रही है, एक यहाँ से भी कट रही है और एक यहाँ से आकर भी कट रही है, तो ये थोड़ा सा बड़ा पार्ट है। और उसके बाद उम्र एक बहुत बड़ी राहु रेखा उम्र 39 के आसपास इनको काट रही है। उसके बाद एक राहु रेखा उम्र 45 के आसपास काट रही है। ये दो राहु रेखा इनको परेशानी में डालेगी, पर ये मनी ट्रायंगल वाला हाथ है तो इतनी परेशानी नहीं होगी क्योंकि उस समय फेट लाइन पर डिस्टर्बेंस बहुत कम है, पर कोई ना कोई रुकावट जरूर आएगी। जब अगर यही राहु रेखा हो, जैसे ये राहु रेखा, ये राहु रेखा, और इसी पीरियड में इनकी फेट लाइन भी डिस्टर्ब है, तो इस समय इनको ज़्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ता है, जबकि ये राहु रेखा इतनी मोटी नहीं है। ये मोटी भी है पर उस समय फेट लाइन में कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, तो इतना बड़ा आर्थिक नुकसान नहीं जाता। सेकंड चीज, उसके बाद छोटी-छोटी दो कट है, एक उम्र 48 में और एक 51 में। इतनी राहु रेखा इनको जीवन में डिस्टर्ब करेगी। और उसके बाद लगभग एक और 12-14 साल के बाद 10 साल के आसपास एक और राहु रेखा है और ये सीधी लाइन आगे बढ़ रही है। अब इनकी फेट लाइन पर एक कट लगा, उम्र लगभग 22-24 के आसपास, ये 24 के आसपास, ये 22 के आसपास, ये कट लगा है इनको उम्र लगभग 29-30 के आसपास। और यहाँ पर इनकी फेट लाइन कमज़ोर हो गई। ये पीरियड होगा लगभग 32 के आसपास का। 32 से लेकर इस पीरियड तक ये काफ़ी कमज़ोर चल रही है और लगभग गायब ही आप समझो, यानी वर्तमान समय ये काफ़ी पेन से गुजर रहे होंगे, काफ़ी बड़ा पेन आर्थिक रूप से, बहुत ज़्यादा संकटों का सामना कर रहे होंगे। पर इनके लिए एक प्लस पॉइंट है, वो ये है, ये देखिए माइंड लाइन से एक शाखा निकल रही है और इसका पीरियड ये 36 का ही पीरियड है।
थर्टी सिक्स के आसपास कोई ना कोई बड़ी ऑफर इनके जीवन में आएगी और इनका कमाई का साधन 99% चेंज होगा, या वो भी होगा तो भी कहीं ना कहीं डेवलपमेंट होगा और यहाँ से इनकी गाड़ी रफ्तार पकड़ेगी और ये सीधी चलेगी। पर ये पार्ट इनका बहुत डेंजरस है, ये पार्ट कैसे तैसे निकाल ले। छत्तीस साढ़े छत्तीस एक, ये पैंतीस के आसपास बहुत बड़ा कट भी है, या तो इनको सहना पड़ रहा है या आगे और सहना पड़ सकता है, क्योंकि जब भी कोई रेखा क्रॉस में काटती है तो अच्छा खासा आर्थिक नुकसान देती है। पर इसके बाद देखिए ये सीधी चली, यहाँ से इनका जीवन मधुर होना चालू हो जाएगा थर्टी सिक्स के आसपास से, या ज़्यादा से ज़्यादा thirty six and half, thirty six and half, यहाँ से इनका जीवन उत्तम होना चालू होगा। और उसके बाद कोई ऐसा स्ट्रॉन्ग कट है ही नहीं कहीं पर भी। ये है कट, तो ये भी इन्वेस्टमेंट का कट है, ये एक चौपन के आसपास इस स्ट्रेट लाइन के लिए, और ये फोर्टी नाइन के आसपास कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट इनके जीवन में होगा। और ये गाड़ी यहाँ से एक और शाखा निकली, ये जो मैंने बताई वही, या तो विदेश से धन प्राप्ति की ओर या आया जैसा काम ये जीवन में करेंगे। और ये रेखा पूरी सूर्य पर्वत की ओर जा रही है, तो ये तो हंड्रेड परसेंट विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा जा रहा है। तो बस ये संकट ये निकाल ले और निकल भी जाएगा, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी नहीं। हाँ, वर्तमान में अच्छी खासी प्रॉब्लम का सामना कर रहे होंगे, मेरा उसका ना नहीं है, पर आगे का जीवन काफ़ी उत्तम है, कोई टेंशन लेने की आपको आवश्यकता नहीं, क्योंकि बहुत बड़ा मनी ट्रायंगल आपके हाथ में है, प्लस इतनी बड़ी बुध रेखा है, तो आपको आपका बाल भी बांका नहीं होगा। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।